अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आज हमारे किचन में बन रहे हैं mini Cake Rusk. और केक रस्क की रेसिपी आपने बहुत सी देखी होंगी, लेकिन mini Cake Rusk की रेसिपी आपने नहीं देखी होगी इससे पहले। तो आज हम बनाएंगे mini Cake Rusk और रेसिपी की तरफ चलेंगे। सबसे पहले मैंने लिया है मक्खन, जो कि है आधा कप, और ये रूम टेम्परेचर है। आधा कप मक्खन चला गया इसमें, और इसमें मैंने डाल देना है आधा कप पिसी हुई चीनी है। चीनी को आप मिक्सी में पीस लें और इसके बाद छान लें। इससे जो इसमें ग्रेन्स होंगे और जो भी गुठलियाँ होंगी वो अच्छे से इसमें साफ़ हो जाएंगी, निकल जाएंगी इसमें से। चीनी हमने डाल दी, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये मिक्स करते हुए, बीट करते हुए उड़े नहीं। अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया और इसके बाद हम करेंगे इसको बीट। बहुत अच्छे तरीके से हमने इसको बीट करना है, मीडियम सी स्पीड पे, बहुत अच्छे से अच्छा सा फाइन सा, इतना कि बहुत फ्लफ़ी सा हो जाए। इसके बाद हमने इसमें डालने हैं अंडे। अंडे इसमें टोटल जाएंगे तीन, और ये तीनों अंडे जो हैं वो ये रूम टेम्परेचर पे हैं। और ये एक एक करके हम डालते जाएंगे, बीट करते जाएंगे। तो वीडियो को यहाँ से मैंने थोड़ा तेज़ किया है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। ये चला गया, दो चले गए और तीसरा भी डालेंगे और इसको भी अच्छे तरीके से कर लेंगे बीट बहुत अच्छा सा, क्योंकि मिक्सचर हमारा जितना अच्छा बीट होगा ना उतना ही अच्छा जो सॉफ्ट और फ्लफ़ी बन के जो केक है ना वो तैयार होता है। अगर आपके पास बीटर नहीं है तो आप इसको हैंड बीटर की मदद से भी, हैंड विस्कर की मदद से भी इसको बीट कर सकते हैं, बहुत अच्छा सा। एक कप इसमें जाएगा मैदा। मैदा जो है उसको भी मैंने अच्छे तरीके से छान लिया है, वो छान के मैयर कर लिया है। और एक कप इसमें जाएगा, थोड़ा थोड़ा करके हमें डालेंगे इसको और कट फोल्ड मेथड के साथ हम इसको मिक्स करेंगे। बहुत ओवरली इसको मिक्स नहीं करेंगे, और थोड़ा थोड़ा करके इसलिए डालेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना बन जाएँ। गुठलियाँ बन जाएँ तो फिर उनको तोड़ना बहुत मुश्किल होता है और बहुत देर लगती है उसमें। मैदा चला गया सारा और इसमें हमने डाल दिया है एक टीस्पून बेकिंग पाउडर। और ये चीज़ें डालने के बाद हम इसको करेंगे अच्छे से मिक्स। अगर आपके पास वनीला एसेंस हो तो वो ज़रूर डालें, मेरे पास ख़त्म हुआ था, मैंने इसलिए नहीं डाला। मेरे पास है वन फोर्थ कप दूध है और इसमें मैंने हल्का सा जो है ना येलो फूड कलर इसमें शामिल किया है, इस बहुत अच्छा सा कलर देने के लिए इसको। अगर आप ना डालना चाहें तो ना डालें। वन फोर्थ कप दूध, उसमें मैंने एक चुटकी करीब मैंने इसमें डाला है येलो फूड कलर और इसको अच्छे तरीके से कर लिया मिक्स। अब हम इस चलेंगे इसकी बेकिंग की तरफ। मेरे पास ये एक मोल्ड है और ये अनब्रेकेबल है, हीट प्रूफ है ये। तो इसको मैंने अच्छे से ऑयल के साथ ग्रीस कर लिया और अब इसमें लगाएंगे हम बटर पेपर या पार्चमेंट पेपर। इसको अच्छे तरीके से इसके ऊपर लगा देंगे और सारा मिक्सचर जो है इसके ऊपर हमने डाल देना है बहुत अच्छा सा। मिक्सचर डाल दिया अच्छे तरीके से, इसको चारों कोनों पर फैला देंगे अच्छे से और इसको हल्का सा टैप करेंगे ताकि इसकी जो हवा है वो अच्छे से निकल जाए, बबल्स वगैरह इसमें जो भी हैं। और पतीले, इसको हम विदाउट ओवन बना रहे हैं तो हम इसको पतीले में बेक करेंगे हमेशा की तरह। और क्योंकि हर घर में ओवन नहीं होता, पतीले को मैंने गर्म कर लिया था। दस मिनट पहले मैंने इसको हल्की आग पे मैंने इसको लगाया था गर्म होने के लिए। दस मिनट पहले बिल्कुल हल्की आग पे मैंने इसको लगा दिया था। दस मिनट के बाद बहुत अच्छा सा गर्म हो गया तो हमने इसमें रख दिया अपना केक वाला मोल्ड और इसमें बीस से पच्चीस मिनट में ये बहुत अच्छा सा बेक हो गया। दरमियान में मैंने एक दफ़ा इसको चेक भी किया, ये देखिए छुरी का निशान पहले भी आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये देखें छुरी हमारी बिल्कुल साफ़ बाहर आई है, इसका मतलब है कि हमारा केक जो है ना वो बहुत अच्छा सा बेक हो चुका है। अब हमने इसको करना है पीसीज़ में कट करेंगे, छोटे छोटे बाइट साइज़ पीसीज़ में, क्योंकि हमने इसको mini Cake Rusk बनाने हैं या बाइट साइज़ इसके केक रस्क बनाने हैं हमने। और बाज़ार से जैसे मिलते हैं, बाज़ार से बहुत ही अच्छे ये बन के तैयार होते हैं। तो इसको हमने पीसीज़ में काट लेना है, इस तरह क्यूब्स की तरह के पीसीज़ हम इसके कट करेंगे सारे। और इसके बाद हमने एक और बेकिंग ट्रे ली है, इसमें हमने ये सारे पीसीज़ थोड़े थोड़े फासले से हमने रख देने हैं बहुत अच्छे से। और इसको भी हमने पतीले में रखना है, दस मिनट के लिए एक साइड से पे रखेंगे बिल्कुल हल्की आग पे, और पाँच मिनट के लिए दूसरी साइड पे रखेंगे तो बहुत अच्छे से हमारे जो केक रस्क हैं वो बेक हो जाएंगे, बन के तैयार हो जाएंगे। चाय के साथ इसको सर्व करें। ये मैं रख रही हूँ, इसको मैंने पतीले में रखा था और वो मैंने रिकॉर्ड नहीं किया क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जानी थी। टाइमिंग मैंने आपको बता दी है। और वीडियो ये देखें, हमारे बहुत ही मज़े के केक रस्क बन के तैयार हो चुके हैं, बहुत ही टेस्टी और मज़े के लगते हैं ये चाय के साथ, और बहुत ही सॉफ्ट और क्रिस्पी बन के तैयार होते हैं। आज के लिए इतना ही। वीडियो चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को कर दें सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दें। देखें कितने सॉफ्ट और मज़े के हैं। और छोटा सा प्यारा सा कमेंट कमेंट बॉक्स में आपने ज़रूर छोड़ना है। आज के लिए इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आप सब लोगों को अपने ज़मान में रखे, खुश रहें, आबाद रहें, खुशियाँ बांटते रहें। अल्लाह हाफिज़।